हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे applications of Clausius Clapeyron equation के बारे में। बात करते हैं पहली application calculation of molar heat of vaporisation के बारे में। देखिए, अगर टेम्परेचर T1 और T2 पर प्रेशर P1 और P2 की वैल्यू नोन होती है तो उस केस में हम डेल एच वेपोराइजेशन की वैल्यू इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, यहाँ पर वाटर के लिए इन टेम्परेचर पर प्रेशर की वैल्यू गिवन है, तो हमें टेम्परेचर की इस रेंज के between molar heat of vaporisation calculate करनी है। तो हमारे पास जो गिवन डेटा है वो ये हो जाएंगे और हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखिए, यहाँ पर हम टेम्परेचर को केल्विन में यूज करेंगे क्योंकि इस इक्वेशन में जो गैस कांस्टेंट है उसकी वैल्यू केल्विन में गिवन है। तो हम इन सारी वैल्यूज को इस इक्वेशन में पुट कर देंगे। अब देखिए, यहाँ पर K है और यहाँ पर इनका स्क्वायर हो जाएगा, तो एक K यहाँ से कैंसिल हो जाएगा और फिर ये K इस K से कैंसिल हो जाएगा। फिर इनकी यूनिट mm में है तो ये भी एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएगी। अब हम इस वैल्यू में से इसको माइनस करेंगे तो यहाँ 5 आएगा और इनको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। अब इस वैल्यू को सॉल्व करने पर ये वैल्यू आती है। फिर हमें ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो हम इक्वेशन को रीअरेंज करके जब सॉल्व करते हैं तो ये वैल्यू आती है। अब देखिए, यहाँ पर ये हो गया जूल और ये हो गया मोल इनवर्स, तो इस तरह से इसकी यूनिट जूल मोल इनवर्स हो जाएगी। फिर बात करते हैं effect of temperature on vapour pressure of a liquid के बारे में। देखिए, अगर हमें किसी एक टेम्परेचर पर लिक्विड का वेपर प्रेशर पता होता है तो उस केस में हम दूसरे टेम्परेचर पर जो वेपर प्रेशर है उसको इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसको भी हम एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर वाटर के लिए इस टेम्परेचर पर वेपर प्रेशर की वैल्यू गिवन है और इस टेम्परेचर की रेंज पर वाटर के लिए मोलर हीट ऑफ वेपोराइजेशन की वैल्यू भी गिवन है। हमें टेम्परेचर की इस वैल्यू पर वेपर प्रेशर फाइंड आउट करना है। तो देखिए, जो डेटा गिवन है उसमें डेल एच वेपोराइजेशन की वैल्यू किलो जूल में है, तो हम इसको जूल में कन्वर्ट करेंगे और टेम्परेचर को हम केल्विन में कन्वर्ट करेंगे। तो हमें यहाँ पर P2 की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो इन सारी वैल्यूज को हम Clausius Clapeyron equation में पुट करेंगे। देखिए, यहाँ से K और यहाँ K स्क्वायर, तो ये इससे कैंसिल होगा, ये इससे कैंसिल होगा, तो ये सारी यूनिट कैंसिल हो जाएगी। फिर हम इसको L N M minus L N N की फॉर्म में लिखकर एल एन सेवन सिक्सटी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे और इस वैल्यू में से इसको माइनस करेंगे तो यहाँ पर ये वैल्यू आएगी और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू आएगी।
अब इस सबको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ये वैल्यू आती है। फिर इस वैल्यू को हम इधर शिफ्ट करेंगे और फिर सॉल्व करके जब इसका एंटी लॉग लेंगे तो P2 की वैल्यू आ जाएगी। फिर बात करते हैं थर्ड एप्लीकेशन की, effect of pressure on boiling point के बारे में। देखिए, अगर हमें लिक्विड के लिए किसी एक प्रेशर पर बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू पता होती है तो हम दूसरे प्रेशर पर बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, ईथर की बात करें तो वो 760 mm प्रेशर पर इस टेम्परेचर पर बॉयल होता है। अब प्रेशर की इस रेंज पर जो ईथर है वो किस टेम्परेचर पर बॉयल होगा, तो हमें ये फाइंड आउट करना है। और इसके लिए हमें ईथर की जो हीट ऑफ वेपोराइजेशन की वैल्यू है वो गिवन है, तो हमारे पास जो डेटा गिवन है उनकी वैल्यू ये हो जाएगी और हमें T2 find out करना है। देखिए, यहाँ पर जो डेल एच वेपोराइजेशन की वैल्यू गिवन है वो जूल्स पर ग्राम में गिवन है, तो हमें इसे जूल पर मोल में कन्वर्ट करना होगा। तो इसके लिए हम जो जूल पर ग्राम वैल्यू है उसको डाई इथाइल ईथर के मॉलिक्यूलर वेट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास जूल पर मोल में डेल एच वेपोराइजेशन की वैल्यू आ जाएगी। अब इन सारी वैल्यूज को हम Clausius Clapeyron equation में रखेंगे। यहाँ पर हम Clausius Clapeyron equation की ये फॉर्म यूज कर रहे हैं। फिर इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगी और इस वैल्यू को जब इससे डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। फिर यहाँ से हम ब्रैकेट ओपन करेंगे और जब इस वैल्यू को इससे डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। फिर इसको हम रीअरेंज करके सॉल्व करेंगे। देखिए, इसका हम सम कर देंगे और इस वैल्यू को इधर शिफ्ट करेंगे और T2 को इधर शिफ्ट करेंगे, तो हमारे पास T2 की वैल्यू केल्विन में आ जाएगी और ये वैल्यू डिग्री सेल्सियस में इसके इक्वल होगी।